प्रेस विग्यपती जारी का रखिल भारती छत्रिये महासभा ट्रस्ट के प्रदेश अध्यक्ष संजु सिंग ने बताया कि बेहन अंकिता के हत्यारे को राजी के सरकार पास्ट ट्रेक के तहट मुकदमा लगा कर उन्हें फौंसी की सजादी और बेहन अंकिता के पिता जी को जल्द से जल्द उने आर्थिक सहयोग एक करोड रुपे एवं घर में एक सरकारी नौकरी का प्रावधान करें नहीं तो छत्री महासभा पूरे राजी में आंदोलन करने पर बाद्धी होगा और इसकी जिम्मेदारी जार्खन सरकार के शासन और प्रशासन की होगी रामा शीष कुमार की रिपोर्ट पार्टन पलामो हाँ प्रेंस करने का मुख खुदेश है कि आज आप लोग सभी लोग देख रहे हैं कि जार्खन में बहुन अंकिता सिंग का जो पिट्रोल जला कर सरीर में और आग लगा कर जो आज जलाया गया है उसको आज बहुत दु होई होई बेक्ति प्रिवार के बीच में जाकर खेड़की तोड़कर सहरुक नाम करा एक छोटु नाम का दो लड़कन जाकर घर में पिट्रोल छिरा कर उसे जलाने का जो कार्ज किया है आज बहुन अंकिता जी के प्रिवार में जिस तरीका से आज एक सोक ब्याप्त है और उस हलात को देखकर आज सभी को दिल में समझे की आंसु भरा है और उस सहरुक के नाम के बेक्ति के लिए सभी के दिलों में गुस्ता उत्पन हुआ है और इस कारण एक चीर और है कि आज कॉन्फरेंस करने का मेरा मक्सद यहीं है कि मैं अखिल भारतिय चेत्री महासवा ट् जारखन के होने के नाते मैं आज इकंफरेंस कर रहा हूं कि बहन अंकीता जी का जो हत्यारे है उसे राज सरकार से उसे राज के महामहिम राजपाल से मिरा अगरह है अन्रोध है कि आप अपने माध्यम से कनुन ब्योस्ता के माध्यम से उसे दोनों गुनागारों को कोट के माध्यम से फाश्टेक लगा कर जितना जल्द सुनवाई करने का कार्ज करें और उस दोनों बेक्ति को फांसी का सजा मिलना चाहिए ये भारतिये सुविधान के तहत एक घोर अन्याय अत्याचार हुआ है आप देख रहे हैं इस राज के पूरे राज में कि बिधी ब्योस्था चरम पर है आज राज की वो दिरू दसा हुआ है उस गती में चल रहा है कि किसी भी बेक्ति अमन चैन के निंद नहीं सो रहा है जहां भी आप देखिए भैव्यावत है सभी लोग भैवीत है कि कब किसके साथ इस तरीका से घटना घट जाए आज बहन अंकिता जी के साथ वो इसा हुआ है एक और भी चत्रा के भी बहन के साथ ये शिट छिड़के वो इसे ही किया गया है आप यहीं पलामू के धरती पर द बर्चोस इतनी बढ़ गई है इतनी मनसोब हो गए हैं कि न लोगों ने लोगतंत्र को गरीमा को समय रहा है ना नियम को समय रहा है कानून को समझ रहा है ना मानयोता को समय रहा है ना किसी धर्म को समय रहा है और उन लोगों ने अपने मनमानी से अपने अत्याचार करना का आगरह है कि आप अपने अंतरगत कानुन ब्योस्ता को लें और मुझे तो लगता है इसी राज के जो मुख्मंत्री आदर्निय हेमंद सुरण जी है मुझे नहीं लगता है कि अब उनसे जारकन समखने वाली है क्योंकि दिन पर ते दिन यहां रोज बलातकार की चोरी की घटन घटे जारगी है कहीं मानके चलिए कि आप जाने आने लैक नहीं है जब राज की विधी ब्योस्ता अगर सही नहीं हो चाहे आगर आप विकास की बात अगर पर लेके चलते हैं तो विकास भी ठब है अगर कानुन ब्योस्ता पर अगर आप देखना चाहते तो राज सरकार भ जीवन जीने के लिए जार्खंड वास्यों के लिए महा महीम राजबाल से आग रहा है कि आप ततकाल राष्ट पति सासन लागों किरा कर अपने संग्यान में लेती हुए जार्खंड कभी दिव्यश्ता के सुधारने का कार्ज करें और जो विक्ति आज बहन अंकिता जी के सा जिसने अत्याचार किया है घिरोना को कर्म किया है जिसने जला कर मारने का काम किया है उसके लिए तो पूरिया जार्खंड जिस तरीका से अंदोलन रत रहा है उसे अंकिता के लिए जो आज शुक व्यक्त कर रहे हैं उसी कड़ी में अखिल भारतिये छेत्री महासवा ट्रस क्ल ही हम लोग और हमने किया था पूरी ज़िला पर्प एक दिवस्य सभी जिला में केंड़ा जलाकर अंकिता जी को हम लोग दो मिनट का मौन धारन कर नो उनको सर्धान्जिली अर्पित किये हैं कल हम लोग का पुरेज हार कर्म प्रदेश में सर्धान जीली का और रहा अनियत्था अगर अभी भी लोगतंद के गरीमा को देखते हुए नियम कानून को समझते हुए हम लोग कोई भी अपने माध्यम से कोई ऐसा काल नहीं करें जिस पर की लोगतंत की गरीमा कठेस पहुँचें कानून बीधी ब्योस्ता पर ठेस पहुँचें यह नहीं चाहते हैं अनियत्था अगर जिस तरीका से रोज परती दिन घटना घटती जा रही है हिंदुत की अगर बात करें हिं नहीं पैदा हो गए जहरखन के अंदर और उसी तरीका से हम लोग भी अगर करता है चले जाए तो आज मुझे लगता है कि जहरखन में यह सिरिया बने का काज नहीं होगा लेकिन आज हम लोग जो हिंदू समाज हैं कि हम लोग सभी को लेकर चलते हैं सभी धर्म को मान कर चल अंतगवादी से सांटगाट उसवीकति का है वह अंतगवादी है अगर उस बेगती को अगर झार्खन के अंदर उस बेगती को मानकी पूना अगर उसको नहीं फांसी दिया जाता है तो ऐसा ऐसा सारुक और पैदा होगे आएसे इसे हिंदु भाई के घरों में कितने माह पाल से आगरह है कि ये था सिर्ग फास्ट एक कोट्रेश चालू करकर आप उन्हें फासी के सजा सुनाने का काम करें नहीं तो अखिल भारतिय च्छेतिरी महासवार ट्रस्ट अभी हम लोग सांती व्योस्ता बनाए रखें हैं नहीं तो फिर हम लोग बाद में पुरे जहारकर तो परदेश में उग्र आंदोलन करेंगे जिसकी जवाब द्धेखी जिमवओरी सासन पर सासन अभी सिराज का सरकार की होगी अर्थिक मदद को लेकर कि क्या कहना चाहें हाँ आर्थिक मदद के लिए सरकार से भी मेरा गुजारिस है महामहिम राजपाल जी के मेडिया के मा से कि इस परिवार को दो लाक रूपिया का शाइदय चेको दिये हैं लेकिन राज सरकार के माधियम से अभी तक उनको आर०्थिक कोई कोई भी नहीं सुनने आया है, जबकि उसे गरीब बेखती थे, अंकीता के पिता जी को हालत ऐसा था, जिस समय वो अंकीता को हस्पीटर ले गया था, ऐसा बेड है उनको दिया गया था, जिस रूब वार्ड में दिया गया था, ना येसी का बेखता था, और ना पंखा के बेखता उनको समझे जन्रल वार्ड में ले जाकर भरति कराया गए था उस बेक्ति के पास पंखा लेने के पास अपने पास पैसा नहीं था किसी माने होता के नाते दूसरे बेक्ति उनको एक पंखा खरीद के दिया फिर भी उस पंखा से गर्मी नहीं जा पाया तरप रही उस अंकीता को तो उसकी पिता जी ने किसी तरीका से पैसा छे सो रूपया में फिर एक अपना खरीद के पंखा लाए मेरा एक कहना है कि राज का मुख्मंत्री महदे से कि अगर आप जान रहे थे कि अंकीता जी को जलाया गया है उसका नब्वे परतिस्थ भाग पूरे तरीका सरी जल गय था इसके वावजूद भी आपने जेनरल वाड में रखने का कार्ज किया उसका संग्यान नहीं लिए उसको आप अच्छा बिधी ब्योस्ता नहीं दे पाए उसको इलाज बढ़िया से नहीं करा पाए आज अगर आपने उसको अच्छे डॉक्टर के पास यहां से आप भारती जंता पाटी है वें कल हमने देखा कि भारती जंता पाटी के कुछ बरिये पता धिकार है मनमच तिवारी जी और सरमा जी निसिकान दुबे जी के साथ और जाकर 28 लाग का चेक उनके घर के परिवार रावले को दिये हैं एक राज सरकार के माधिया करना घौसना के एक बेक्ति को घर में नोकरी दे दें और एक करोर रूपया का आर्थिक सहयोग करें अनिय था अगर ये कार्ज मुख मंत्री जी नहीं कर पाते हैं तो इस राज में सारे